विविद्ताओं और विरासत का अनूठा संगम भारत और ये विविद्ताओं और विरासत स्पष्ट होती है भगवान जगन्नाद की भूमी औरिशा में भारत का उतकल प्रदेश जोवन संपदा, खनिज, रंगबती संगीत, बोलियों, वास्तुकला, शिल्प, दृत्य, कला और संस्कृती की प्राचीन विरासत से हैं संब्रिद्ध और विरासत के साथ विकास को बढ़ावा दे रहे हैं दूर दर्शी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भारत के तेज विकास के लिए सभी राज्यों की प्रगती की गती को बनाए रखना है बहुत जरूरी इसलिए सबका साथ सबका विकास की समदर्शी सोच के साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी देश की आवश्यक्ताओं से जुड रहे हैं और आज देने जा रहे हैं अडिशा को 68,000 करोड रुपे से अधिक की विकास परियोजनाओं की भव्य सोगार इंफ्रास्ट्रक्टर से लोगों का सिर्फ जीवनी असान नहीं होता बलकि समाज को भी ससक्त करता है जहां इंफ्रास्ट्रक्टर का अभाव होता है वहां लोगों का विकास भी पिषड जाता है जहां इंफ्राफ्रेक्टर का विकास होता है, वहां लोगों का विकास भी तीजी से होता है। सूपर थर्मल पावर स्टेशन तथा 2300 करोड रुपे की लागत से बनी, NTPC की संयुक्त उध्यम कंपनी NSPCL की रावर केला PP2 विस्तार परियोजना, साथ ही 1320 मेगवाट की क्षमता वाले तालचेर थर्मल पावर प्रोजेक्ट के तीसरे चरण का प्रधान मंत्री जीद्वा करा हो रहा है शिला न्यास, इसकी अनुमानित लागत 12000 करोड रुपे है, यह परियोजनाए परियावरनिय विशेश्ताओं के साथ आर्थिक विकास की दिशा में एक बड़ा कदम है, इन तापिय उर्जा परियोजनाओं से बनी आधी बिजली उडिश्या को समर्पित जगदीशपूर हल्दिया तथा बोकारो धामरा पाइपलाइन के धामरा अंगूल खंड का और शिला न्यास करेंगे मुंबई नागपूर जारसुगुडा पाइपलाइन परियोजना के नागपूर जारसुगुडा खंड का जिससे नसिर्फोडेशा में रोजगार के लान्यास कर रहे हैं 27,000 करोड रुपे की अनुमानित लागत वाले NLCIL ताला बीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट का अत्याधुनिक सन्यंत्रों वाली इस्तापिय उर्जा परियोजना की उत्पादन शम्ता 2400 मेगावाट होगी साथ ही प्रधान मंत्री जी उद्गाटित कर रहे हैं चार अन्य परियोजनाई राज्य के विकास के साथ बहतर कनेक्टिविटी प्रधान मंत्री जी का प्रमुक उद्देश रहा है इसी कड़ी में प्रधान मंत्री जी लो कारपित कर रहे हैं संबलपूर तालचेर रेल लाइन का दोहरी करण, खोरधा रोड बलांगीर नई रेल लाइन का ज़ारतरभा सोनपूर सेक्षन और उद्घाटित कर रहे हैं राष्ट्रिय राजमार्ग 520 का चार लेन रिमूली कोईडा खंड, राष्ट्रिय राजमार्ग 143 का चार लेन बीर मित्रपूर भ्रामणी बाइपास खंड, चार लेन राष्ट्रिय राजमार्ग 143 का भ्रामणी बाइपास राजा मुंडा तथा बहतर नागरिक सेवाओं के लिए कर रहे हैं शुभारक पूरी सोनपूर पूरी सापताहिक एक्सप्रेस लोकारपन कर रहे हैं जार सु गुडा डाग घर के पुनर विक्सित भवन और घाटन कर रहे हैं आयायम संबलपूर के भव्य भवन का साथ ही आच्छिलान न्यास हो रहा है संबलपूर रेलवे स्टेशन के पुनर विकास का जिससे उडेशा का समग्र विकास हो सुनिश्चित राज्य की उर्जा आवश्यक्ताओं के साथ देश की उर्जा आत्म निर्भरता बढ़े राज्य का युवा बहतर शिक्षा से अपनी सक्षमता को बढ़ारे राज्य में रोजगार के असीन अवसर खुलते रहे जन सुविधाओं में बढ़होत्री से जन जीवन सरल हो आज प्रधान मंत्री जी ने आया येम संबलपुर से उर्जा को दी है इन परियोजनाओं की सौगात ताकि विक्सित भारत के लिए विक्सित उर्जा ले आका